तो दर्शकों, यहाँ पे मैं अब बात करना चाहूँगी उन यूज़र्स के बारे में जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को बदलते हुए देखा है, जो हकीम साहब के यूनानी ट्रीटमेंट से, घरेलू नुस्खों से सेहतमंद हुए हैं। तो कुछ यूज़र्स का ज़िक्र हम यहाँ पे करेंगे जो हकीम साहब का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं और कौन-कौन लोग सेहतमंद हुए हैं हकीम साहब से जुड़ के, उनके ट्रीटमेंट को फॉलो करके, उनके बारे में आज हम बात करते हैं। तो हकीम साहब हमारे पहले यूज़र हैं रिहान जी। कहना है उनका, सलाम हकीम भाई, माशाअल्लाह आपको हम सबकी बहुत बहुत दुआ। मेरी उम्र 40 साल है, मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ। मेरा घुटनों का दर्द गोंद सिया से बिल्कुल ठीक हो गया है। अब मैं चल पा रहा हूँ, काम भी कर रहा हूँ। इसके बाद मैंने काफ़ी लोगों को आपके गोंद सिया के बारे में भी बताया, उनको भी 75% आराम मिला है। आपका तहे दिल से शुक्रिया।
वाकई ये गोंद सियाह एक अच्छी औषधि मानी जाती है दर्द के किसी भी रोग में। तो ये भी आपसे कहने की ज़रूरत नहीं है कि ये बात आप फैला दीजिए, क्योंकि ये बात आप खुद ही कर रहे हैं कि ख़ुद फ़ायदा उठाकर दूसरों को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। वरना मैं अक्सर अपने ऐसे लोगों से जिन्होंने मेरे मशवरे से कोई फ़ायदा उठाया, मैं उनसे कहता हूँ कि अपने आसपास के लोगों को भी उस दवा के बारे में ज़रूर बता दें जिससे आपने फ़ायदा उठाया है।
हमारे नेक्स्ट यूज़र हैं हकीम साहब नदीम साहब। उनका कहना है, मैं चंडीगढ़ का रहने वाला हूँ, मेरा वज़न काफ़ी बढ़ गया था, लेकिन आपके नुस्खे से आज मेरा वज़न कंट्रोल हो गया है। हकीम जी, आपके नुस्खे वाकई बहुत अच्छे हैं। अल्लाह ताला आपको अच्छी सेहत के साथ लंबी ज़िंदगी दे।
सलामत रहें आप भी, और बहुत अच्छा किया आपने नुस्खे का फ़ायदा उठा लिया। ये नुस्खे जात दूसरों तक भी पहुंचाइए। बहुत बहुत लोग परेशान हैं, एक छोटी छोटी बीमारी से लोग बहुत परेशान हैं, अच्छे नुस्खे जात मिल नहीं पाते और हम खुद फ़ायदा उठाकर दूसरों तक फ़ायदा नहीं पहुंचा पाते। आप ये फ़ायदा दूसरों तक पहुंचा दीजिए। नदीम भाई बहुत शुक्रिया।
जी। कल्पना जी का कहना है, मैं बिहार की रहने वाली हूँ, मेरा पेट बहुत ख़राब रहता था, खाना हज़म नहीं होता था, कब्ज़ की समस्या थी, पर आपका बेल का मुरब्बा खाकर अब मुझे पेट की समस्या नहीं होती। अब मैं बाहर का खाना भी कभी-कभी खा लेती हूँ और इसका सारा श्रेय आपको जाता है। आज आपकी वजह से मेरी ज़िंदगी बदल गई।
बहुत खुश रहें, सलामत रहें कल्पना जी।
और आपने भी फ़ायदा उठाया। इस नुस्खे को आम कर दीजिए, लोगों तक पहुंचा दीजिए जिस नुस्खे से आपको फ़ायदा हुआ, ताकि आपके दूसरे बहन भाई भी इससे फ़ायदा उठा सकें।
जी, बात कर लेते हैं राजेश जी की जो गुजरात से हैं। हकीम साहब, उनका कहना है मुझे सोराइसिस की समस्या थी, लेकिन एक दिन वीडियो में आपके गोंद मोरिंगा के बारे में बताया गया तो मैंने इसका इस्तेमाल किया और मुझे काफ़ी आराम मिला है। अब मैं और लोगों की भी मदद कर रहा हूँ।
हाँ देखिए, बहुत शुक्रिया आपने अपना फीडबैक दिया। और ये जो रोग आपको था ये बहुत कम लोगों को होता है और इसका अच्छा नुस्खा कहीं मिलता नहीं है। इसे लिख कर रखिए और ऐसा कोई मरीज़ मिला करे तो उसको ये नुस्खा बता दिया करिए, क्योंकि इस रोग का मरीज़ बहुत तकलीफ़ में रहता है। उसके पूरी बॉडी पर या किसी की आधे जिस्म पर वो निशानात आते हैं, चले जाते हैं, आते हैं, चले जाते हैं। किसी किसी का तो जिस्म पकता रहता है। तो आप आ, अपना खूब ख्याल रखें और हमारे लिए भी दुआ करें। बहुत शुक्रिया।
जी, हैदराबाद के आशीष जी कहना चाहते हैं हकीम साहब, मेरे पिताजी को कमर में काफ़ी दर्द रहता था, वो उठ नहीं पाते थे, चल नहीं पाते थे। फिर एक दिन हमने आपका प्रोग्राम देखकर गोंद सिया मंगवाया और मात्र दो महीने में उन्हें इससे काफ़ी आराम मिल गया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हकीम जी, क्योंकि आज आपकी वजह से ही मेरे पिताजी का दर्द कम हो पाया है।
आशीष जी, ये गोंद सियाह याद रखिए और ये गोंद सियाह हर घर की ज़रूरत है। और मैं जानता हूँ जब एक बाप को तकलीफ़ होती है और बेटा परेशान होता है, किसी दवा से फ़ायदा नहीं होता, या बेटे को तकलीफ़ हो और बाप परेशान होता है, वो कुछ भी कुर्बान करने को तैयार रहता है कि किसी तरह मेरा बेटा ठीक हो जाए। ऐसे लम्हों में ये गोंद सियाह बड़ा काम आता है। किसी को कहीं भी दर्द हो, घुटनों में हो, पिंडलियों में हो, कमर में हो, हाथों में हो, मोंढों में हो, कोहनियों में हो, गोंद सियाह आधा आधा ग्राम असली गोंद सियाह दो बार खाने से आपको फ़ायदा होना मुमकिन है। आशीष जी, बहुत शुक्रिया फीडबैक के लिए।
जी, तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जितने भी दर्शक हमारे साथ जुड़े उनका तहे दिल से हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। जो सेहतमंद हुए हैं उनका भी, जिन्होंने अपने प्रश्न हमसे पूछे उनका भी। तो आप लोग भी ऐसे ही इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। आप भी अगर सवाल करना चाहते हैं हकीम साहब से, या फिर आपको हकीम साहब के यूनानी ट्रीटमेंट से नुस्खों से फ़ायदा हुआ है तो आप भी हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाइए, कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट लिखिए और इस प्रोग्राम के ज़रिए आपके प्रश्नों का जवाब देंगे हकीम साहब और जिन्हें फ़ायदा मिला है उनके भी फीडबैक यहाँ पे रखे जाएंगे। तो आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और हकीम साहब आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना वक्त हमें देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।